हाय दोस्तों, एक और नया दिन, एक और नई शुरुआत और मैं हूं आपका भाई Abhinav और आप देख रहे हैं हम हैं अभिदीप। एक्चुअली ये कोई इन्फॉर्मेशनल या ऐसी कोई वीडियो नहीं है, बस ये एक वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं Tata 1mg से बहुत ज़्यादा दुखी आ चुका हूँ। क्यों आ गया हूँ आपको याद होगा, मैंने लास्ट टू लास्ट वीडियो में बताया था कि मैंने अपनी मदर के लिए एक हीट बेल्ट मंगाई थी Tata 1mg से, जो उसी दिन डिलीवर हो गई थी एंड दैट्स ग्रेट। संडे को मंगाई थी, जो अभी संडे गया है, और वो उसी दिन डिलीवर हो गई थी। तो ये इसमें उनकी अच्छी बात है। और मुझे बाकी वेबसाइट से या बाकी प्लेसेस से, इवन जो शॉप्स होती हैं उनसे काफ़ी सस्ती पड़ी थी। और मैंने उस बेल्ट के अराउंड सेवन फोर्टी रुपीज़ दिए थे, इंक्लूड शिपिंग एंड एवरीथिंग। और वो बेल्ट आने के बाद, मतलब आई जस्ट ओपनड इट, मैंने उसको खोला और उसके बाद आ, मैंने उसको आ, सीधा प्लग में लगा के ऑन करने की कोशिश करी तो उसमें कोई लाइट ही ब्लिंक नहीं हुई और ना वो बेल्ट चली ना उसमें कुछ हुआ। उसका जो कंसोल या छोटा सा मीटर टाइप क्या है वो आई डोंट नो, मॉनिटर या मॉनिटर नहीं सॉरी, मतलब उसमें हीट का लेवल सेट करने का होता है और वो चल ही नहीं रही है और ना वो ऊपर नीचे हो रहा है। मैं हीट लेवल भी सेट नहीं कर पा रहा, इट्स बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो और वो ऊपर ही नहीं जा रहा है। और मैंने उसी टाइम Tata 1mg के हेल्पलाइन पे ये बोल दिया था, हेल्पलाइन मतलब कस्टमर केयर जो चैट में आता है उनकी ऐप पे कि मैम ये बेल्ट डिलीवर हुई है एंड इट्स नॉट वर्किंग, ये डिफेक्टिव है, ना ये ऑन हो रही है ना हीट लेवल सेट कर पा रहा हूँ, ये ये बेकार है मेरे लिए, तो आप इसको रिप्लेस करा दीजिए। और उन्होंने मेरे से फ़ोटो वगैरह मांगी, आई शोड टू देम, और मैंने फ़ोटो भेज के उनको ये बोल दिया कि प्लीज़ आप मेरी ये चीज़ चेंज कर दो। मैं आपको अभी स्क्रीनशॉट अटैच भी कर दूंगा जिसमें मैंने उनको फ़ोटो भेजी हुई है। और उन्होंने बोला ठीक है, हम ये टिकट रेस कर रहे हैं और हम आपका रेजोल्यूशन 24 टू 48 आवर्स में दे देंगे, कोई बात नहीं, इट्स ओके। मैं वेट करा, मैंने सोचा कि बेल्ट चेंज हो जाएगी और आ, मैंने वेट किया 24 आवर्स। तो नेक्स्ट डे जो कि कल था, उनका रिप्लाई आया Tata 1mg का, सेइंग स्ट्रेट फॉरवर्डली कि भाई आपका ये प्रोडक्ट हम कोई रिप्लेस रिफंड नहीं कर सकते, हमने टीम से चेक कर लिया है and it can't be replaced और रिफंडेड। इसका सिर्फ एक ही चीज़ है, आप अपने manufacturer को बोलिए। यार एक चीज़ बताइए, आपका प्रोडक्ट डिलीवर होते ही ख़राब हुआ है, मतलब आपने कोई क्वालिटी टेस्ट नहीं किया, आपने भेजने से पहले चेक नहीं किया, तो मैं इसको बोल रहा हूँ इमीडिएटली जैसे डिलीवर हुआ विद इन फाइव टेन मिनट्स के प्रोडक्ट मेरे लिए बेकार है, इट्स नॉट वर्किंग, डिफेक्टिव है, तो आपको रिप्लेस करना चाहिए था कायदे से। आपने वेबसाइट पे डाल दिया नॉन रिप्लेसेबल आइटम, क्यों? क्योंकि ये आप तो ख़राब ही भेजोगे, आप कस्टमर को ठगोगे, right? This is making, you are making fool of the customers, this is literally मतलब अनरिस्पॉन्सिव behaviour. आप सीधे कस्टमर को बोलते हो आप manufacturer से बात कर लो। manufacturer को मैं मैं मेल डालूँ, फिर मैं फ़ोन करूँ। I I called a Flamingo but उनका नंबर नहीं जाता तो मैंने अभी मेल डाली हुई है। I still haven't heard from them शायद उनका कोई टैट है फाइव डेज़ का। पाँच दिन के अंदर अंदर वो रिप्लाई करेंगे, मैं उसके बाद बताऊंगा। बट ये Tata 1mg का इतना अनरिस्पॉन्सिबल behaviour, मतलब यार आप Tata इतना बड़ा ब्रांड होके customers KO LOOT RHA HAI। कल को मैं आप लोगों से दवाई मंगाऊंगा या मैं कोई मेडिसिन मंगाता हूँ, कुछ भी मंगाता हूँ, आप कल को ये बोल दो कि मान लीजिए मैंने आ, कोई भी मेडिसिन मंगाई, लेट सपोज क्रोसिन, और वो मेरे को आप पुरानी डेट की दे दो, एक्सपायरी डेट की दे दो, तो क्या मैं उसका जो manufacturer है उससे जाके बोलूँ कि मेरे को एक्सपायरी डेट की मेडिसिन चाहिए और आप मेरे को रिप्लेस करके दे दो? मतलब ये कैसा behaviour हुआ Tata 1mg? आप कस्टमर के लिए बैठे हैं, कस्टमर के लिए ही है ना, राइट? और कस्टमर की हेल्प करने बैठे हैं, तो ये थोड़ी आप बोलेंगे कि आप manufacturer से बात कर लो। मतलब आपकी बेल्ट चली नहीं, और that means this was intentional. मैं तो यही समझूंगा ना कि आपने जान पूछ के मुझे ख़राब बेल्ट भेजी है, क्योंकि ये बेल्ट तो चलनी ही नहीं थी। भाई जिस भी आपने शॉप, अपने वेयर हाउस या जो भी जगह से ये मेरे को भेजा है, भाई वहाँ आपका क्वालिटी टेस्ट तो हुआ होगा ना कोई चीज़ का। आपने भेजने से पहले चेक की थी बेल्ट या नहीं करी? चलिए कोई बात नहीं, नहीं करी तो दैट इज़ योर मिस्टेक ना, कि अगर कल को डिफेक्टिव पीस आता है तो आपको एक्शन लेना चाहिए manufacturer को, या जो भी आपका डिस्ट्रीब्यूटर है कि यार आपकी बेल्ट सारी ख़राब आ रही है या ख़राब है व्हाट, तो कस्टमर परेशान होता है। मैं आप लोगों से बार बार बोल रहा हूँ कि यार मेरी चेंज करके तो आप स्ट्रेट अवे बोलते हो कि आप manufacturer से बात कर लो। कल को मैं कुछ भी मंगाऊंगा तो मैं manufacturer से ही बात कर लूँगा, राइट? मैं पैंटीन का शैम्पू मंगाता हूँ, उसमें कुछ हो जाए तो आप पैंटीन, वो आप जो भी पैंटीन का manufacturer होगा उससे बात कर लो, राइट? यही हो, यही होता रहेगा, यही आप लोग चाहते होगे। मतलब this is irresponsible behaviour seriously. मैं बहुत फेडअप हूँ इस चीज़ से और मैं बहुत गुस्सा हूँ Tata 1mg से जो ये आपने मेरे साथ किया है, और ना जाने कि कितनी और कस्टमर के साथ भी हुआ होगा। आई सॉ दैट कमेंट्स जो उस बेल्ट के नीचे आए हुए थे और उसमें लिखा हुआ था कि डिलीवर डिफेक्टिव बेल्ट, मेरे साथ ये हुआ है, ये प्रोडक्ट एक्सचेंज नहीं हुआ, ये है, रिफंड का इशू है। यार आप, आप क्या, क्या बेच रहे हो? मतलब customers को फूल बना रहे हो, बेवकूफ़ हैं customers, अपना हार्ड अर्न मनी मुश्किल से पैसा कमाते हैं और आप लोगों को फ्री में दे दें, क्योंकि आपको तो पता है कि कोई ये रिप्लेस करने में मुझे कम से कम महीना भर तो लग ही जाएगा। भाई वो पाँच दिन में रिप्लाई करेंगे, फिर मैं आगे क्या होगा प्रोसेस, उसके बाद मैं उनको वापस भेजूंगा, या जो भी एक्स वाई जेड कम्युनिकेशन होगा, उसके बाद में जो भी मेरे को रेजोल्यूशन मिलेगा, तो मेरे को तो कम से कम महीना भर तो यही लग जाएगा कि मैं भेजूँ, रेजोल्यूशन पाऊँ, और ये तो मिलेगा ही नहीं। जबकि ये स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए था कि अगर आपने मेरे को डिफेक्टिव बेल्ट भेजी है, विद इन फाइव टेन मिनट्स मैंने आपको बता दिया, तो इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप मेरे घर आएँ, इसको चेक करें, नहीं है दूसरी बेल्ट दे के चले जाएँ, दैट्स इट, या मेरा पैसा रिफंड कर दें।
तो भाई सीधी सी बात है, जो भी Tata या Tata 1mg से देख रहा है, उनके आ, कोई भी ऑफिशियल्स देख रहे हैं अगर मेरी वीडियो, तो सीरियसली आप लोगों को इस चीज़ पे काम करना चाहिए। दैट्स माय सजेशन कि कस्टमर परेशान ना हो, वो manufacturer के पास ना भेजे या जो भी है आपका प्रोसेस के 24 आवर्स तक का तो एटलीस्ट आपको टाइम रखना चाहिए ना कि अगर प्रोडक्ट ख़राब है तो कस्टमर रिटर्न कर सके या रिटर्न की पॉलिसी होनी चाहिए। ऐसी चीज़ जो ख़राब ही आई है मैं क्या करूँ उसका बताइए, मेरे पैसे तो वेस्ट चले गए ना। तो प्लीज़ इस चीज़ पे कुछ करिए कि या तो ये रिप्लेस करा के दीजिए मुझे या मेरा इसका रेजोल्यूशन कीजिए। मेरे को नहीं पता मैं क्या करूँगा इस बेल्ट का, शायद कब तक ये ठीक हो, मेरे लिए वेस्ट है, मुझे एक और ख़रीदनी पड़ेगी। अंटिल देन तो मैं इसका कुछ करूँगा नहीं, ये ना यूज़ की है। तो भैया आप प्लीज़ इसको कुछ मेरा रेजोल्यूशन करके दीजिए। If you are listening at Tata 1mg, that's a humble request. और मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, और तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना, ठंड बहुत हो रही है। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, जितना चाहे हो सके शेयर कीजिए, Tata 1mg Tata officials को पहुंचाइए। चैनल पे नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना, और पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ ज़रूर देखना। Until then bye, take care.